Hello friends, welcome back to our channel Vidyam Academy. So in today's video we are going to see what to carry in your, in your exam hall. The first and most important thing is admit card. आपको admit_card का दो ज़ेरॉक्स रखना है, एक कलर ज़ेरॉक्स और एक ब्लैक एंड वाइट भी रख सकते हैं आप। जाके आप एग्ज़ाम हॉल में आप ओरिजिनल लेके जाएं admit_card, तो आपका admit_card मिसप्लेस हो गया तो आपके पास एक बैकअप प्लान हो। और घर पे भी कम से कम दो admit_card रखिए, admit_card का ज़ेरॉक्स। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग है आपका स्टेशनरी बॉक्स, यानी कि पाउच, जो कि ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, जाके एग्जामिनर आए तो वो आपका टाइम वेस्ट ना करे। आप मतलब चेक करते हैं ना कि आप क्या क्या रखे हो, आपके पास कोई चिट तो नहीं है, तो आप डायरेक्ट ऐसे पाउच दिखा सकते हैं कि देख लो हमारे पाउच में कुछ नहीं है। आपका पाउच ट्रांसपेरेंट होगा तो आपका टाइम बचेगा। आपके पाउच पे सारी चीज़ें होनी चाहिए, जैसे कि पेन, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। अगर आप board exam अटेम्प्ट कर रहे हो तो पेन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और कम से कम दो पेन तो रखिएगा अपने पाउच में, और दो पेन या तीन पेन या जितना हो सके तीन पेन भी रख सकते हो आप, अपने बैग में रखिएगा। सेकेंड है pencil. डायग्राम बनाना है, ग्राफ बनाना है तो उसके लिए pencil बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शार्पन pencil, दो pencil रख लीजिएगा पाउच में और एक बैग में for safety. Eraser, sharpener, scale, scale is also most important thing. तो ये आपका ये पाउच पहले से रेडी होना चाहिए कि आप रख लो कि लास्ट मोमेंट पे आपको प्रॉब्लम ना हो। थर्ड है Water Bottle. आप बहुत स्ट्रेस में हो गए और एग्जामिनेशन हॉल में आपको तीन हार बैठना ही पड़ेगा, तो अभी कोरोना टाइम चल रहा है जैसे कि, तो अगर आपको बाहर का पानी प्रेफर ना करें, आप बाहर का पानी नहीं पीना चाहते हैं, तो आप Water Bottle कैरी करिए जो कि ट्रांसपेरेंट ही होना चाहिए, क्योंकि वापस चेकअप होगा फिर फालतू का टाइम वेस्ट आपका होगा, तो एक ट्रांसपेरेंट Water Bottle अपने पास से ले जाइए। फोर्थ है Watch, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्यों क्योंकि आपको टाइम का एक अंदाज़ा रहेगा। कई एग्जामिनेशन हॉल में Watch नहीं होता है, तो आ, और Watch ले जाएगा तो उसे लेफ़्ट हैंड में पहनिएगा जाकि आपकी राइटिंग फास्ट हो। अगर आप लेफ्टी हैं तो आप राइट हैंड में पहनिए, राइटिंग एकदम फास्ट होनी चाहिए ताकि पेपर कंप्लीट हो जाए। और पेपर कंप्लीट होने के बाद चेक भी कर लीजिएगा, क्योंकि आजकल टाइम नहीं मिलता है, छोड़ देते हैं, कंटाल आता है, पर नहीं, ऐसा नहीं करना है, पेपर चेक कर लेना कि क्या क्या छूटा है, सब चेक कर लेना। खैर हम वहाँ नहीं जाते हैं। अगला इम्पोर्टेंट चीज़ है, हाँ, writing pad. Writing pad भी ज़रूरी है क्योंकि आपको पता नहीं कि वो वो एग्ज़ामिनेशन हॉल में बेंचेस जो है प्रॉपर है कि नहीं। तो writing pad is safe और आप Writing pad से कहीं कैसे भी मूव होके कंफर्टेबली बैठ के आप लिख सकते हैं पेपर। और once again writing pad transparent होना चाहिए। और आप एक सेफ साइड के लिए आईडी कार्ड भी कैरी कीजिए अपने स्कूल का, अगर मिला हो तो, क्योंकि आईडी कार्ड कैरी करने से आपकी आइडेंटिटी होती है वो, तो सामने वाले को पता होगा कि आप इस स्कूल से हो, तो आईडी कार्ड भी कैरी करेगा। And the last but not the least, very important, mask. Also carry two mask, क्योंकि आप एग्जामिनेशन हॉल में इतने आवर बैठोगे तो आपका मास्क गीला हो जाएगा, तो आपको चेंज करने के लिए दूसरा मास्क भी रहे तो आपको बेटर होगा। और साथ में एक Handkerchief भी कैरी करो जाके आप अपना फेस पोंछ सको और कंफर्टेबली एग्ज़ाम में बैठ सको। और आप अपने सेंटर में एटलीस्ट 45 मिनट्स पहले पहुंच जाना। जैसे लास्ट डे ट्रैफिक होगा, बहुत सारे बच्चे अपने अपने सेंटर के लिए निकलेंगे तो ट्रैफिक आपको मिल सकता है, तो आप टाइम से पहले पहुंचेंगे तो अच्छा रहेगा, स्ट्रेस भी कम होगा आपको। और सेंटर पे पहुंचने के बाद आप बहुत बच्चों को देखोगे कि लास्ट मोमेंट पे पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं, तो वो देख के आपको स्ट्रेस होगा, तो आपको एकदम इग्नोर करना है। लास्ट मोमेंट पे एकदम काम रहना है, किसी को देखना नहीं है। और फिर भी आपको लग रहा है कि अरे मैं पढ़ लेता हूँ पढ़ लेता हूँ, तो फॉर्मूलाज लिख के रखिए या इन शॉर्ट लिख के रखिए जो आप लास्ट में बस देख सके। और पूरी बुक पढ़ते मत बैठिए सबको देख के कि अरे वो पढ़ रहा है तो मैं भी पढ़ूँ, ऐसा नहीं होता है। लास्ट मोमेंट पे एकदम काम रहने का। एग्ज़ाम हॉल में पहुंचने से पहले आप अच्छे से खा लीजिएगा, ब्रेकफास्ट कर लीजिएगा। आपको भूख नहीं लगनी चाहिए एग्ज़ाम लिखते वक्त, या तो नहीं तो फिर आपका पूरा माइंड उधर ही डाइवर्ट हो जाएगा और आप एग्ज़ाम पे फोकस नहीं कर पाओगे। तो अच्छे से खा के जाना घर से। So stay calm, do your best and all the very best for your exam. Thank you for watching.